जय हिंद साथियों। तो एसएससी जीडी कांस्टेबल के मेडिकल समाप्त हो चुके हैं। बहुत सारे लोग मेडिकल में पास हुए होंगे और बहुत सारे लोग मेडिकल में अनफिट हो गए होंगे। तो जो लोग मेडिकल में पास हुए हैं वो अपने फाइनल रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि फाइनल रिजल्ट आने के बाद फाइनल मेरिट लिस्ट का पता चलेगा कि कितनी कट ऑफ गई है। क्योंकि इतना सारा स्टेज पार करने के बाद भी अभी भी पंद्रह से बीस हज़ार ऐसे लोग होंगे जिन्हें निराश होना पड़ेगा, जो कि कट ऑफ के बेस पर बाहर होंगे। तो अभी भी सभी लोग श्योर नहीं हो पाए हैं कि उनका सिलेक्शन कहाँ पर होगा, उनका हो पाएगा या फिर नहीं। तो फाइनल रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं क्योंकि मेडिकल समाप्त हो गया है और ये भर्ती मिशन मोड में है, तो फाइनल रिजल्ट भी बहुत ही जल्द आएगा। देखिए, कोई भी भर्ती हो उसकी जर्नी आसान नहीं होती है। बहुत सारे लोग तो पहले ही बाहर हो गए होंगे जब इसका रिजल्ट आया था, और बहुत सारे लोग इसके फिजिकल में बाहर हो गए होंगे, और बहुत सारे लोग तो जब मेडिकल का कट ऑफ आया उसमें बाहर हुए होंगे, और बहुत सारे लोग अभी मेडिकल में अनफिट हुए होंगे, जिसमें से एक मैं भी हूँ, और बहुत सारे लोग अभी फाइनल मेरिट में बाहर होंगे। तो कोई भी भर्ती की जर्नी हो वो आसान नहीं होती है, हर एक स्टेज को उन्हें पार करना होता है, तब जाकर कहीं पर जॉब मिलती है। तो अभी भी लगभग पंद्रह से बीस हज़ार लोगों को निराश होना पड़ेगा। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके फाइनल रिजल्ट के बारे में। मेडिकल पास हुए हैं, उनके मन में एक ही डाउट बना हुआ है कि फाइनल रिजल्ट कब तक जारी होगा, कितनी जल्दी उन्हें पता चल सके कि उनका सिलेक्शन हुआ या फिर नहीं। तो देखिए, फाइनल रिजल्ट को लेकर यहाँ पर ट्रेनिंग शेड्यूल जारी हुआ है, लगभग सभी फोर्स का जारी हो चुका है। एसएससी जीडी में आपको पता होगा कि बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, तो सारे पोस्ट हैं, तो सभी पोस्ट का अलग अलग ट्रेनिंग शेड्यूल होता है, उन्हीं के सेंटर पर ट्रेनिंग होता है। तो यहाँ पर ट्रेनिंग शेड्यूल लगभग जारी हुआ है। कब का ट्रेनिंग है, क्योंकि लगभग सभी फोर्स का सेम ही ट्रेनिंग है, किसी का एक दो महीने आगे पीछे हो सकता है, किंतु लगभग सभी का ट्रेनिंग शेड्यूल जो आया है वो सेम मंथ में ही स्टार्ट हो रहा है। तो अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि फाइनल जो है इसका रिजल्ट कब तक जारी होगा और सभी का ट्रेनिंग शेड्यूल क्या दिया गया है। और देखिए, ये नोटिस जो है ये बिल्कुल रियल है, बहुत सारे लोग इसे फेक भी कह सकते हैं। तो जो फेक कहने वाले हैं वो स्टार्टिंग से फेक कह रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये सीआरपीएफ का है। आपको पता होगा कि सीआरपीएफ में जो टोटल वैकेंसी है ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर वैकेंसी है। इसका यहाँ पर बताया गया है कि जो ट्रेनिंग शेड्यूल किया गया है वो अक्टूबर में किया गया है। ये देखिए आगे पीछे हो सकता है, ये टेंटेटिव शेड्यूल किया गया है, जैसे एसएससी का रिजल्ट आएगा उसके बाद ये चेंज भी हो सकता है, किंतु जिस तरीके से इन्हें इंस्ट्रक्शन मिला होगा उस तरीके से ये अपनी तैयारी करके इस टाइम तक रेडी रहेंगे कि अक्टूबर में हमें ट्रेनिंग स्टार्ट कर देनी है। और यहाँ पर देखिए, ये सीआईएसएफ का नोटिस है, इसमें बताया गया है कि जो पुराना बैच था, क्योंकि अभी पुराने बैच वालों का ट्रेनिंग चल रहा है, तो उनका फाइनल जो ट्रेनिंग समाप्त हो जाएगा वो वो सेकेंड सितंबर को समाप्त हो जाएगा। दो सितंबर 2023 को उनका फाइनल पासिंग आउट परेड हो जाएगा, उसके बाद उनकी फाइनल ट्रेनिंग समाप्त हो जाएगी। उम्मीद यही है कि इसका भी ट्रेनिंग जो है वो अक्टूबर में स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए, ये बीएसएफ का नोटिस आया है। बीएसएफ में आपको पता होगा टोटल वैकेंसी इक्कीस हज़ार है। इसमें देख सकते हैं जो ट्रेनिंग शेड्यूल किया गया है वो लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर या फिर फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में शेड्यूल किया गया है। तो नवंबर में भी आपका ट्रेनिंग जा सकता है, क्योंकि हर एक फोर्स का अपने ट्रेनिंग शेड्यूल अलग अलग होता है। तो आप ये मान के चलिए कि नवंबर के फर्स्ट वीक तक लगभग सभी फोर्स का ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा, चाहे वो बीएसएफ हो या सीआईएसएफ हो, सीआरपीएफ हो या एसएसबी हो या फिर आईटीबीपी हो। नवंबर के फर्स्ट वीक तक आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। अक्टूबर में उम्मीद है कि आपका ज्वाइनिंग लेटर आपके घर तक आ जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इसके फाइनल रिजल्ट के बारे में कि फाइनल रिजल्ट कब तक जारी होगा। देखिए फ्रेंड्स, फाइनल रिजल्ट के बारे में बात करें तो देखिए अभी यहाँ पर सीपीओ का फाइनल रिजल्ट जारी नहीं हुआ है, क्योंकि सीपीओ का जो मेडिकल समाप्त हुआ था वो तीन जुलाई को समाप्त हो गया था। अभी एक महीने से ज़्यादा का टाइम हो चुका है, इनका अभी फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है। देखिए कोई भी भर्ती हो, फाइनल रिजल्ट आने में मिनिमम एक मंथ का टाइम तो लगेगा, क्योंकि सब कुछ ऑफलाइन प्रोसेस होता है। मेडिकल ऑफलाइन हुआ है, वो डॉक्यूमेंट जाएगा एसएससी के पास, एसएससी उसे देखकर एक एक कैंडिडेट का डाटा मिलाएगी, उसका फाइनल स्कोर कार्ड तैयार होगा। अभी एक बार फिर से फाइनल स्कोर कार्ड आएगा, तो वो सारा कुछ तैयार करने में टाइम लगता है, तो मिनिमम एक मंथ का टाइम तो लगेगा। अब यहाँ पर हम इसके एक्सपेक्टेड डेट के बारे में बात कर लेते हैं कि आपका फाइनल रिजल्ट कब तक जारी होगा, और हमें लगता है कि इसी डेट तक आपके फाइनल रिजल्ट जारी हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर 10 अगस्त तक आपके फाइनल मेडिकल का डेट था, किंतु 5 अगस्त तक ही लगभग सभी का डीएमई समाप्त हो गया। आर्मी जो है वो लगभग 8 तक समाप्त हो गया। अब यहाँ पर देखिए जो आपका एक मंथ का मिनिमम टाइम लग सकता है वो 5 सितंबर तक, अर्थात 5 सितंबर से पहले आपके फाइनल रिजल्ट आने के चांसेस बहुत ही कम है। उम्मीद यही है कि आपका जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो सितंबर के फर्स्ट वीक में ही जारी होगा। अगस्त में जारी होने की उम्मीद बहुत ही कम है। बहुत सारे लोग तो कह रहे हैं कि 15 अगस्त तक आ जाएगा, मतलब आंसर की बना लिए हैं कि एग्जाम होने के 3 से 4 दिन के बाद आ जाएगा। ये रिजल्ट है, उनका डेटा तैयार करना पड़ता है, ट्रेनिंग सेंटर पर भेजते हैं कि इनका सिलेक्शन कहां पर हुआ है, तो वहां से आपका ज्वाइनिंग लेटर तैयार होकर आता है। यहाँ पर आप ये उम्मीद कीजिए कि सितंबर के फर्स्ट वीक तक आपके फाइनल रिजल्ट जारी हो जाएंगे। तो अगर आप लोग श्योर हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो जो भी डॉक्यूमेंट लगेगा, कैरेक्टर सर्टिफिकेट सब कुछ आप बनवा लीजिए। कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे ट्रेनिंग टाइम वो मैं वीडियो बना दूंगा। बाकी अगर फाइनल मेरिट का डर है तो वीडियो मैं बना चुका हूं कि फाइनल मेरिट कितनी बढ़ सकती है, वीडियो को देख लीजिएगा तो आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि मेरिट कितनी बढ़ सकती है। चलिए सितंबर के फर्स्ट वीक तक ही आपके रिजल्ट आने की उम्मीद है, 10 सितंबर तक उम्मीद है कि जारी हो जाएगा। बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।